देखे दोस्तों आजम में स्टेयर केस के स्टैप राजर लगा रहे हैं तो आपको पत्थर की नपाई कैसे करके कटिंग करने हैं इसकी मैं बताता हूँ आपको दोस्तों देखे यह 10 इंच के स्टैप है 10 इंच के 10 इंच के आगर होएं तो ग्यारा कि घ्यारा इंच काुए पत्थर काटना है अगर ग्यारा इंच का इस्ट्या própria तो बाराइंस का पत्थर काटना है है कि ये म 계ब आरे कि यह हमारा 44 सेंट शमारे सिंच है इसको हम 25 का पत्थर काटने सब्सक्रइब तरह करें एक वहीन चेल फिलोर का क्याले भी लाता है और उसकी हाइट केलूलेशन करके पत्थर की मोटाई लैस करके तब हमको राजे काटना है ठीक है दोस्तों हम बताते हैं उपर का हमने लेविल कहा से लिया है यह देखे दोस्तों एक निशान हमारा लेविल का यह भी रफिन लगा हुआ है यह हमारा यह हमारा ग्राउंड फ्लोर का ले लेबिल है यह हमारा ग्राउंड होले अब हम आपको बतायें यहां डॉने कहा से लिए है अभी हमारे हाँ ट्राहिए यह होल यह बैट मेसे लिए देखिए कहीं नहीं लगी है कहीं नहीं लगी है अब यह हमारे बात्रूम लग चुके हैं इसके हम बात्रूम बात्रूम से लिवी लुठाएंगे इसका यह बात्रूम का फर्ष है यह बात्रूम का फर्ष है बात्रूम के फर्ष से एक पत्थर टक्र दिखानी है हमको तो एक पत्थर एक पत्थर रखने के बाद यह पॉनिच का पत्थर है और यहां से हमने 50 संटीमेटर का 50 संटीमेटर ऊपर करके निशान लगाया है ठीक है यह निशान हमने फिर इधर भी लगाए 50 cm बाथ्रूम का जो लेविल है 50 cm का उसको लेविल पाक से लेविल करके हाँ जीने पर निशान लगाना है आपको 402 cm है जो 402 cm है उसमें से 50 cm आपको डाउन करना है लेज करना मतलब 402 cm में से 50 cm लेज करते हैं तो 352 cm बनता है 352 cm को आप इस टैब गिनके फिर हाइट बाग करना है फिर चार पाँ छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रह सोला सुत्रह ठारा उनिस बीस एक्किस इक्किस इस टैप आ रहे हैं हमारे चौकी की हाइड भी लेके तो हम तिन सो बावन सेंटीमीटर को एकिस जगा भाग करना हैं हमको आप सेंटीम में ना करें तीन सो जो बावन सेंटीमीटर है उसको आप म में भाग करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा देखे दोस्तों पत्थर है मोटा पत्थर है कोई मोटा पत्थर है कोई पत्ला पत्थर है अगर हम हाइट लेने के बाद एक के तीन सो बावन सेंटीमीटर को एक की पत्थर एक पत्थर की एक पत्थर की मोटाई लेस करके अगर रैजर काटते हैं तो हमारा गडबल हो जायेगा अगर हमारा एक साइज का पत्थर होता तब यह तरीका कामियाप था कि तीन सु बावन सेंटी मेटर को 21 जगा भाग करकर जो इस टैप की मोटाई ये डबल पट्टी की उसको लैस करके राजर काटते तो और सही रहता पर ये पत्थर मोटा पतला है इसमें आपका गडबड हो जाएगा तो इसको कैसे काटना है ये हम आपको बताते हैं 352 सेंटी मेटर का आपको कैसे इस टैप की मोटाई लैस करनी है जितने भी आपकी चौकी है हमारी एक दो तीन और चार चौकी चार चौकी के पत्थर की मोटाई ना आपनी है आपको हमारे चार पत्थर की चार सोखी पत्थर पकी मुटाई 14 सेंटी मेटर हैं बाकी वारे 21 मैं सेच्ष ओकी गई 17 सट्रा श्टाप पची सट्रा श्टैप के मुटाई लेए आ इसको पहले पहले मैं पहले इसको सीधा करना है कि जिब तक आपके सीधे हो पत्थर तभी आप ना पाई लें तुमारे 14 सेंटी मीट तो 14 सेंटी मीटर तो मारी can ऐस्ट एक के पत्थर की मोटाई आए तो और ये 17 स्टेप की 17 एक और चार चौकी के पत्थर को मिला कर 54 संटी मोटाई आ रही है इसको लेस्ट करना है यह और हमको पलस एक एक स्टैप में को तीन एमम का ढाल देना है तो तीन एमम का किस्तिया 63 मम हो गया त्रेसेट मम मतलब 6 संटी तीन एमम हम साथ संटी मानते हैं इसको उसको साथ संटी लेकर आपको चौहतर संटी और साथ संटी 81 संटी को तीन सो 352 संटी से less करना है जो भी आप थिन सो बावन संटी में से highways संटी लेस के आए उसको 21 स्टैप में भाग करना है दोस्तों आप अगर उस हिसाफ से रैजर काटेंगे तो सारे आपके स्टैप एक बराबर चड़ जाएंगे एक बात का ध्यान रखना है 2-4 स्टैप आपको कभी काटना है जो भी 19-20 होता है तो उसमें मेगब कर लेना है आपको ठीक है तो अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक करें सस्क्राइब करें और शेक करें ठीक है ओके ठैक्यू दूस्तो झाल